हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं द WINNING EDGE का डिफेंस चैनल। इस चैनल पर आप पाते हैं बहुत सारे <laughs> एग्जाम्स के बारे में, बहुत सारी इधर उधर की जानकारी और बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारी, और साथ में आप आ, मिलते हैं मुझसे और मैं कोशिश करता हूं अपनी सामर्थ्य अनुसार बहुत सारी नई नई चीज़ें या पुरानी चीज़ें नए तरीके से बताने का और एक लॉजिकल डिस्कशन जनरेट करने का। इस वीडियो में हम बात करेंगे Navodaya Vidyalaya, Sainik school, military school, RIMC क्या है और मुझे कहाँ जाना चाहिए, जाना भी चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। तो सबसे पहले आप अपने बच्चे को एक भविष्य में अधिकारी के रूप में देखना चाहते हैं तो बहुत जल्दी उसकी तैयारी शुरू करेंगे। लेकिन ये नहीं कि उसको सिलेबस लेके, गाइड बुक लेके पांचवीं से ही पढ़ना बिठा दिया। उसका आप पर्सनैलिटी को डेवलप करें, उसमें पढ़ने की जो एफिनिटी है वो बढ़ाएं, उसका जो व्यावहारिक ज्ञान है बढ़ाएं, उसकी जीके है, स्टैटिक जीके है, सामान्य ज्ञान जिसे कहा जाता है, वो भी उस पर काम करें। तो बच्चे को एक ओवरऑल वाइब्रेंट आपने बच्चा बनाना है। पांचवी के बाद में आपको Sainik school, military school, Navodaya Vidyalaya और RIMC छठी के बाद मिलता है। सातवीं में जब बच्चा जाता है या सेवन्थ पास कर लेता है तब ऑप्शन आते हैं। सैनिक स्कूल वगैरह नाइन्थ के लिए भी हैं, अभी न्यू सैनिक स्कूल भी आ गए हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जो बहुत छोटे उससे आपके बच्चे को कॉम्पिटिटिव एग्जाम को एक्सपोज कर रहा है। लेकिन सभी बच्चों को सैनिक स्कूल या मिलिट्री स्कूल भेजने की हिमायत मैं नहीं करूंगा, सलाह मैं नहीं दूंगा। मेरा अपना डिफेंस कोचिंग का जो है इंस्टीट्यूट है, ऑनलाइन हमारे बैचेस हैं, ऑफलाइन है देहरादून में, आप पक्का आए, मिले, देखें। लेकिन आपने कोई मेरे पास आना ये नहीं कि हम एडमिशन कराने, मैं तो बोलूंगा ही नहीं। जो वीडियो में बता रहा हूँ मैं पहले भगा देता हूँ कि भाई मत कराओ। और इन सब से बचने का तरीका क्या आप खुद कर लें। एक मेरी ऐप पे कोर्स है, यूट्यूब का लाइव वाला कर लें और आप अपने को एम्पावर कर लें। बच्चा पहली में, पहली के बाद वो डॉक्टर नहीं बनेगा, इंजीनियर नहीं बनेगा, उसके लिए बहुत टाइम है। हमने उसको सही रास्ता दिखाना है तो पेरेंट्स को अपने आप को अपग्रेड करना है। आप बारहवीं पास है, पांचवी का ऐप वाला कोर्स है, एट नाइनटी नाइन रुपीज़ का वीडियो कोर्स है, वो कर लें। वो भी नहीं खर्च करना, यूट्यूब वाला कर लें। तो नवोदय विद्यालय आप पक्का जाएंगे। ये काम जो करना है आपने ये करिए। अपने डिस्ट्रिक्ट के नवोदय विद्यालय में आपके बच्चे को कहीं भेजना है नहीं भेजना है, वो जाएं और हमें फीडबैक दें, जी मैं इस डिस्ट्रिक्ट से बोल रहा हूं या बोल रही हूं और ये हमारे नवोदय विद्यालय का फीडबैक है, मैं दस में से उसको तीन नंबर देती हूँ या मैं उसको दस में से आठ नंबर देता हूँ। जो आठ नंबर वाले हैं उनको मैं अपनी वेबसाइट पर डाल दूंगा कि भाई ये नवोदय विद्यालय बहुत अच्छे हैं। और नवोदय विद्यालय का मैंने बताया, एक मैडम से हमारी बात हुई थी लास्ट ईयर, उन्होंने कहा है कि जो बड़े बड़े कोचिंग संस्थान हैं, देश के संस्थाएं हैं, उनसे ज़्यादा रिजल्ट जो है नवोदय विद्यालय का कंबाइंड रिजल्ट है आईआईटी के लिए एंड मेडिकल के लिए। तो इतना भी खराब नहीं है, इतना भी खराब हमारा देश नहीं है, इतनी भी खराब व्यवस्था नहीं है। कुछ नवोदय विद्यालय हैं, उनके प्रिंसिपल साहब या एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ जो होता है वो ठीक ठाक काम नहीं कर रहे हैं, उनकी रिपोर्ट कर दो मेरी तरफ से। उनका ये भविष्य निर्माता हैं, उनको आप ढीला नहीं होने दें। लेकिन आप जाएं पक्का, अपने आप आपको अंदर जाके पता लगे मुझे यहाँ बच्चे को भेजना है कि नहीं भेजना है। और नवोदय विद्यालय ग्रामीण क्षेत्रों की तरफ बायस्ड है, उन लोगों के लिए जिनको आर्थिक रूप से बहुत सारी सहूलियतें नहीं है।
पक्का एक बहुत अच्छा ऑप्शन है और बहुत अच्छी पढ़ाई है वहां पर। इसके मुकाबले अगर सैनिक स्कूल कंपेयर करेंगे तो सैनिक स्कूल में पढ़ाई 40% और बाकी एक्टिविटीज 60% चलती हैं शुरू के दिनों में। और सैनिक स्कूल का एक एम है कि आपको एनडीए के लिए तैयारी करना, तो एनडीए का लायक जितनी पढ़ाई लागू है वो करा देंगे। लेकिन शुरू में जब आप देखेंगे तो आपको लगा है कि किसी हमने कुश्ती दल को ज्वाइन कर लिया और हमारा बच्चा वो दौड़ ही रहा है, दौड़ते रहेंगे। हम भी एनडीए गए, दौड़ दौड़ के हमें समझ नहीं आया ग्रेजुएशन कब करनी है, पढ़ना कब है, सारी किताबें वही है ग्रेजुएशन, हम तो साइंस स्टूडेंट थे तो नहीं पता लगा, लेकिन हो गई। क्योंकि जब आप एनडीए चले जाते हैं तो आपका करियर एक तरह से 99.9% एश्योर्ड है। 1% तो 0.1% तो कोई श्योरिटी नहीं दे सकता, लेकिन बहुत एक अच्छा ऑप्शन मिलता है। अब उसके बाद जो कम वो आते हैं वो है मिलिट्री स्कूल। मिलिट्री स्कूल में जो हमारे फौजी जवान हैं उनके लिए अभी के लिए फीस बारह हज़ार रुपये साल है और बीस हज़ार रुपये पच्चीस हज़ार रुपये पॉकेट मनी आने जाने का खर्च लगा देंगे तो तीस पैंतीस हज़ार में बच्चा एक अच्छे पब्लिक स्कूल में पढ़ रहा है और उसको डिसिप्लिन मिल रहा है। नौवीं के बाद पक्का मैं कहूँगा अगर आपका बच्चा आपके हाथ से निकलने की चाह प्लान बना रहा है और कहेगा मैं मोबाइल पे अपने गाने गाऊंगा ये करूँगा, उसे बोलो बेटा हम भी तेरे को ठिकाने लगा के रहेंगे। छठी क्लास का बच्चा थोड़ा छोटा होता है लेकिन सीटें सारी छठी में ही है और नौवीं में जब वो छठे में बदमाश हो चुके हैं <laughs> वहां पर सीटें कम है। तो इस तरह से घिचपिच थोड़ी सी है जो डिसीजन लेना आसान नहीं है। कई पब्लिक स्कूल्स हैं, कई केवी हैं, कई एपीएस हैं, कई प्राइवेट स्कूल्स हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, उनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी है। तो मैं रिकमेंड करूंगा, आपके दिल में पक्का सेना में जाने का जज्बा है वो आप सीधा ग्रेजुएशन के बाद भी भेज सकते हैं। एनडीए सीधा भी, मैं तो केवी से एनडीए गया हूँ और ऐसा नहीं कि सैनिक स्कूल जाके वो जाएगा ही जाएगा, लेकिन उसके चांसेस बढ़ जाते हैं, बस इतना फर्क पड़ता है। और अभी एक और फायदा ये हो गया कि छठी से लेकर बारहवीं तक हमारा बच्चा मोबाइल फोन इन सब के प्रपंचों से दूर रहता है, लेकिन उसके साथ एस्ट्रिक्स मार्क है कि उसकी फिजिकली तो वहां पर भाई <laughs> रेल बनती है, उसको सरल हिंदी में ऐसे ही कहा जा सकता है। आप जो समझना चाहते हैं समझ गए होंगे। अब जो आता है RIMC, RIMC में सीटें ही बहुत कम है। RIMC का जो है 25 बच्चे लेते हैं वो लड़के और 5 लड़कियां लेते हैं हर 6 महीने में। और RIMC ऑलमोस्ट फ्री है क्योंकि सारी स्टेट गवर्नमेंट ही अपने उसको स्पॉन्सर कर देती है, कैंडिडेट को स्कॉलरशिप दे देती है। और RIMC का जो सिलेक्शन रेट है एनडीए का 75-80% है, जो कि मतलब RIMC बाकी सारे सैनिक स्कूलों को धराशायी कर देता है। अगर सिलेक्शन रेट की बात करी जाए, ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की बात की जाए, तो RIMC एक अलग ही विशेष संस्था है। कुछ एक सैनिक स्कूल है जो RIMC को थोड़ा मतलब चोट दे सकते हैं, लेकिन RIMC के बराबर कोई नहीं है। सैनिक स्कूल नेक्स्ट आता है। सैनिक स्कूल थोड़ा अभी कॉस्टली अफेयर हो गया। अगर आप ईडब्ल्यूएस हैं, आपके लिए कोटा नहीं है, लेकिन आर्थिक आधार पर अपनी स्टेट के सैनिक स्कूल में आपको स्कॉलरशिप मिलती है और वो 25% 30% फीस में बच्चा तीस चालीस हजार रुपये साल में पढ़ जाता है। लेकिन बाकी अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और आप गरीबी रेखा के नीचे नहीं है तो आपको 1.2 से 1.6 लाख रुपीस मान के चलिए साल के अंदर खर्च आएगा। और बाकी और खर्चे चलता है तो पंद्रह बीस हज़ार रुपये और लगा लीजिए, तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये ये आपने शेल आउट करने ही करने। रेसिडेंशियल स्कूल है, अच्छे पुराने स्कूल्स हैं, लेकिन इनमें भी physical activity, game, sports, debate, इन सब पर बहुत ज़्यादा जोर है। और आपको लगेगा कि यार हमारा बच्चा अच्छा खासा पढ़ रहा था, क्या हो गया, <clears throat> ये आएगा। एनडीए में मैंने भी सोचा मैं एनडीए से निकलकर साइंटिस्ट बन जाऊंगा, तो बिल्कुल नहीं बना, जो आता था वो भी भूल गया। लेकिन जितना उन्होंने कराना करा दिया। एक जो सेना के अफसर को जो तैयार करना था, एनडीए के बराबर तो कोई संस्था है ही नहीं। वो जो हमारे दुश्मन है पाकिस्तानी और जिन टेररिस्ट से हमारा मुकाबला हुआ, उन्हें पता है कि आज एक्स एनडीए भाई साहब कोई थे <laughs> ठोक के चले गए हमें। तो वो एक अलग लाइफ है, उसके बारे में किसी और वीडियो में बात करेंगे। और जो Sainik School के आगे आते हैं न्यू Sainik School, जो काफ़ी कॉस्टली पड़ते हैं, कईयों की दो ढाई लाख रुपए भी फीस है, दो ढाई लाख रुपए आपके साथ वाला भी दे रहे हैं, लेकिन ये रेजिडेंशियल स्कूल हैं, इसमें अभी जो Sainik School का करिकुलम फॉलो किया जाएगा, तो एक अच्छा ऑप्शन है। बाकी गुरुकुल है कुरुक्षेत्रा में, इधर उधर और कई स्कूल्स के बारे में हमें पता लगा है, तो आप अपनी तलाश जारी रखें। पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी में बच्चे को उतना ही प्रेशर लगाएं जितना वो कर सकता है। उसका आउटडोर व्यक्तित्व को डेवलप करें, उसको वोकेबलरी पर काम करें, उसकी कम्युनिकेशन, उसको बोलो न्यूज़पेपर पढ़ के तो सुना दे, अपनी क्लास वन की बुक है पढ़ के तो सुनाओ, उसको जोर जोर से बोलने की प्रैक्टिस तो करा ही सकते हैं। और जब सेकंड थर्ड में आपका बच्चा आता है, पेरेंट में माता या पिता को मैं रिकमेंड करूंगा, स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा, आप हमारा ऐप कोर्स ले लें या हमारे यूट्यूब पर फ्री वाला कोर्स कर लें। उसके बाद बहुत ज़्यादा आपको हाई तौबा नहीं है। मेरे पास आते हैं लोग, बिहार से आ रहे हैं, राजस्थान से आ रहे हैं, महाराष्ट्र से आ रहे हैं, वो ऐसे हताश आते हैं, लगता है उन्हें लगता है कि यहाँ कोई सोने की खाना है, अब अमरदीप सिंह जी के पास एक कोई पारस पत्थर है जो छुएंगे और हमारा बच्चा एकदम से अफसर बन जाएगा। ऐसा नहीं होता है। ऑल इंस्टीट्यूट्स आर, हम केवल एक एफर्ट कर सकते हैं। कई हैं बड़े मेरे से पूछते हैं आपके इंस्टीट्यूट का रिकॉर्ड क्या है, मैंने कहा मेरे इंस्टीट्यूट के सारे बच्चे निकल गए फिर भी आपका नहीं निकलेगा, एक भी ना निकला फिर भी आपका निकल जाएगा। उसमें क्या है, वो आपके बच्चे की काबिलियत पर डिपेंड है। हम बहुत अच्छा मेहनत करते हैं, हमारी गारंटी, बाकी गारंटी <laughs> दूसरे की गारंटी हम ना लेते हैं ना लेंगे, लेकिन हमारे साथ रहेगा, फर्क पक्का पड़ेगा। आप हमारा रिजल्ट देख सकते हैं, मैं बारी बारी ब्रैग नहीं करना चाहता, ठीक ठाक काम कर रहे हैं। Aim of this video is not to get business, aim of this video is to force you to think. आप सोचिए, आप सोचते नहीं। हर व्यक्ति शॉर्टकट के चक्कर में घूम रहा है, शॉर्टकट के फटाफट कोई बना बनाया कोर्स दे दे हमारा बच्चा कर लेगा, और वो बच्चा स्कूल से आया, बस्ता रखा, पानी पिया, खाना खाया, चलो बेटा ट्यूशन का टाइम हो गया। आपने आउटसोर्स कर दिया ना पेरेंटिंग, एंड आप मिरेकल्स की प्रतीक्षा कर रहे हैं और खुद इन्वॉल्व नहीं होना चाहते। और जब बच्चा अफसर बन जाएगा मजे सारे आप लेंगे। थोड़ी ये जाती है मिलॉर्ड, थोड़ा आप ढंग से सोचिए। मेरे वीडियोस तंग करते हैं आपको, सपने में आता हूँ कि यार गलत बात बता रहे थे कर्नल साहब, लेकिन ये सही बातें सोचने विचारने की बात है। And I want parents to sincerely think.
सारे वीडियोस ऐसे हैं, लेकिन इन इंस्टीट्यूट्स के बारे में जानकारी प्राप्त करें, इनकी वेबसाइट पर जाएं, उनकी फोटोग्राफ देखें, उनका प्रीवियस रिकॉर्ड देखें। हर स्कूल में बताया एनडीए में कितने बच्चे गए, नहीं तो आरटीआई एप्लीकेशन डाल दो, बताएंगे बिल्कुल कि हमारे बच्चे पिछले पाँच साल में, दस साल में कितने लोग एनडीए में सेलेक्ट हुए, या उसके बाद सीडीएस में कितने गए। मेरे परिवार में दो सैनिक स्कूल के हैं हमारे साले साहब, तो एक एनडीए में चले गए, दूसरे ओटीए के थ्रू आए, और दोनों अपने अपनी लाइफ में बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि केवल NDA is the only parameter of success, उसके बाद भी लोग बहुत अच्छे हैं। और सैनिक स्कूल का क्योंकि एक डिसिप्लिन एनवायरनमेंट में बच्चा रहता है, लेकिन आप सोचेंगे कि वो सिविल सर्विसेज के लिए सैनिक स्कूल तैयार करेगा, मिलिट्री स्कूल तैयार करेगा, that is very sorry. Medical की तैयारी करा देंगे, नीट की तैयारी या आईआईटी की तैयारी कराएंगे, उसमें सैनिक स्कूल का मैंडेट नहीं है, उनमें कैपेबिलिटी नहीं है, और उनका क्योंकि मैंडेट नहीं है तो कैपेबिलिटी क्यों आएगी? वो स्विमिंग सिखा देंगे, राइडिंग सिखा देंगे, आपका बच्चा थोड़ा बहुत गाता है तो किशोर कुमार बन जाएगा, उसके टैलेंट पे बहुत काम होगा। तो एक <laughs> खिला हुआ फूल होगा, उसमें खुशबू कितनी है, किस प्रकार की आप चाहते हैं, उसकी गारंटी सैनिक स्कूल नहीं देना, नहीं देंगे, नहीं उनका मैंडेट है देना। ये चॉइसेस आपकी हैं। कई ऐसे भी हैं, कल पुराने एक सैनिक स्कूल के प्रिंसिपल साहब से मेरी बात होती है, मेरे बटालियन के अधिकारी हैं वो, उन्होंने कहा कि मैं जब मिलिट्री स्कूल का प्रिंसिपल था, मेरे बहुत ब्राइट बच्चे थे, उनका मुझे लगा कि दिमाग किसी और तरफ है, तो उन्होंने टेंथ के बाद उनके पेरेंट्स को बताया कि इनका टीसी लो, और अभी वो सिविल सर्वेंट हैं। तो आप देखिए कि ऐसे हमसे लिबरेटेड सोल्स भी हैं दुनिया में जो आपको ऐसी अच्छी सलाहें भी देते हैं। तो ये जो डिसीजन है ये कैसे चूज करना है, आपके घर की स्थिति ऐसी नहीं है कि वहाँ बच्चे का विकास हो सके तो सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल, ऐसे जो बोर्डिंग स्कूल हैं, बोर्डिंग स्कूल्स का प्रॉब्लम क्या है, वो बहुत ही महंगे हैं, तीन चार पाँच लाख रुपए साल से कम में कोई अच्छा बोर्डिंग स्कूल नहीं है। उसको देखा जाए तो सैनिक स्कूल एक बहुत ही सस्ता सुंदर टिकाऊ मॉडल है और प्रूवन मॉडल है। तो ये चॉइस किसकी, आपकी इंडिविजुअल चॉइस है। आपने मेरा वीडियो देखा, ए बी सी डी का मोटिवेशनल वीडियो देखा, पैरा कमांडो की कोई रील देखी और अपने बच्चे को बोला बेटा पिट्ठू लेके लगा दो छलांग हवाई जहाज से समुद्र के अंदर। Don't do that. हमारे बच्चे की अपनी कैपेबिलिटीज हैं, हमें उस पर विचार करना है, आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में सोच विचार करना है। एग्जाम पक्का दिला दो, एग्जाम पक्का दिलाइए, बिना कोचिंग के दिलाइए। मैं ये नहीं कह रहा कि एग्जाम दिलाना तो आप कहेंगे अरे बड़े चतुर हैं तो कह रहे हैं इनसे कोचिंग करो, मैं तो कह ही नहीं रहा। यूट्यूब पे अभी फ्री कोर्स चल रहा है, पच्चीस तीस बच्चे आते हैं एक सौ बयालीस करोड़ की जनसंख्या वाले देश में, जहां पर फ्री इतनी अच्छी हम एजुकेशन दे रहे हैं, वहां पर उसके टेकर्स नहीं है। ये भी एक बड़ा सवाल है। कोई पेरेंट्स नहीं देखते हैं क्योंकि उसका उस समय आपका सेस्ता टाइम है, सोने का समय जी, इस समय महाबदौलत को डिस्टर्ब नहीं किया जा सकता। हम तो करेंगे। ये वीडियो आप इग्नोर कर सकते हैं, मुझे ब्लॉक भी कर सकते हैं इसको देख के, but I will keep coming with this videos and shorts और मैसेज और किसी ना किसी तरह से आप तक पहुंच जाऊंगा। Aim is that talk to us, talk to an expert जो उस फील्ड के, हमारा ये फील्ड है, इंजीनियरिंग जाना है, मेडिकल जाना है, सिविल, उसके बड़े बड़े धुरंधर बैठे हैं। हर चीज में पैसा लगेगा, हमारे पास भी आएंगे। If you take app course उसमें भी पैसा लगता है।
और यूट्यूब पे आपको अटेंशन पे करनी पड़ती है, सबसे महंगी है। तो फ्री तो कुछ नहीं है, there no free lunches in the world. लेकिन ये जो वीडियो का एम था, जो क्लास 1 2 3 4 5 6 7 8 तक के पेरेंट्स हैं, अपने बच्चे के करियर के बारे में डिसीजन लें। उसने अगर बनना है, अपना बिजनेस शुरू करना है, क्यों नहीं उसको अपने मैनेजमेंट के इंस्टीट्यूट्स विजिट कराते, किसी बात कराते, कोई छोटे छोटे केस स्टडीज़ कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं। Startup is a very good option. अब तो मैं लोगों को बोलता हूँ नौकरी मत करो, अपना बिजनेस करो। लेकिन तिरपन साल की एज में ये कहना बड़ा आसान है, लेकिन जब बच्चा बीस साल का है तब बिजनेस का स्टार्टअप क्या क्या लगता है, वो एक डिफिकल्ट प्रोपोजिशन है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से <laughs> आपका कोई भला नहीं हुआ होगा, आपको बड़ा दर्द हुआ होगा कि ये फिर अमरदीप जी आगे, इन्होंने कहा आप अपना कोर्स लें, माता पिता तैयारी करें और अपने आप बच्चे को कराएं। और कई लोग कह रहे हैं हमने अपने बच्चे का ट्यूटर रख दिया, वो कोर्स कर लेगा और वो हमारे बच्चे को पढ़ा देगा। तो ये भी थोड़ा सा <laughs> क्या कहते हैं, अपने बच्चे के साथ नाइंसाफी कर रहे हैं। आप ही करें, आप 24 घंटे में से कभी भी वो एक चैप्टर के बारे में समझा सकते हैं। ट्यूटर आएगा, वो भी पैसे लेगा, और आपका जो शॉर्टकट का तरीका है ये एक दिन बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट नहीं देता है। So Sainik school, military school, RIMC, new Sainik school और नवोदय विद्यालय और बहुत सारे जो प्राइवेट जो गुरुकुल इस प्रकार के जो कॉन्सेप्ट्स हैं, आप रिसर्च करें, इनकी वेबसाइट पर जाएं, इनका प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करें। तीन चार परिवार में आपके फ्रेंड सर्कल में अच्छे पढ़े लिखे समझदार लोग हैं। ये सारा ज्ञान आपने मेरे से नहीं लेना, मैं, मैं <laughs> इतना हमारे पास एनालिसिस की कैपेबिलिटी नहीं है। उनसे सलाह लें और डिस्कस करें और अपने बच्चे को धीरे धीरे करके दो तीन ऑप्शंस तक आपने फिट कर देना है। उसमें से बोलना है यार इनमें से एक आधी ऑप्शन आप चूज़ करें, उस पर आगे बढ़ें, प्लान बी पक्का रखें, प्लान सी पक्का रखें, ये नहीं हुआ तो ये, ये नहीं हुआ तो ये। तो हताशा आती है जब आप केवल एक प्लान बना के चलते हैं और वो जब नहीं होता। कोटा में बच्चे why do they take the extreme step, वो इसी कारण से they have not thought of plan B. IIT के पांच बच्चों ने जयपुर में एक चाय वाला दुकान खोली है, वो पूरे देश में चाय बेच रहे हैं, वो पाँच लाख छः लाख रुपए प्रतिदिन कमा रहे हैं। तो there is no end to innovation in our country. हमारा कंट्री तो बिल्कुल फर्टाइल है, इतनी बड़ी मार्केट है। तो पेरेंट्स को थोड़ा सा होलिस्टिकली सोचना पड़ेगा। मेरे को कई बिल्कुल जांबाज पेरेंट्स भी मिलते हैं, कहते हैं सैनिक स्कूल में डाल के ही रहेंगे। वो जो डिसीजन है कि यही हम करके रहेंगे, थोड़ा फैनेटिकल साइड में चला जाता, थोड़ा आ, मुझे लगता है कि इसमें और सोच विचार होना चाहिए। That is why I made this video. I am sure this video is going to help you think and help you take a different path and different approach towards deciding the career of a child. Painter, singer, stand up comedian, song writer, film writer, ये सब करियर्स हैं। लेकिन ये जब आप नौकरी करना शुरू करते हैं, इसको हॉबी कितना पहले नर्चर करें, फिर इसमें एक्सपर्टीज करें। अगर आप पिकअप कर लिए जाते हैं, वहाँ छोड़ छाड़ के निकल जाओ। लेकिन शुरुआत ही इससे करना इज़ अ डेंजरस प्रोपोजिशन। जो यूट्यूब के इन्फ्लुएंसर्स हैं, इंस्टाग्राम के इन्फ्लुएंसर्स हैं, their life is very short.
They may get instant fame and it may last up to two years और three years, but after that it is not a sustainable model, क्योंकि नए यूट्यूबर और नए इन्फ्लुएंसर्स आते ही जा रहे हैं जो आपको भी चैलेंज करेंगे, आपके जो दिए हुए नॉर्म्स हैं उसको भी चैलेंज करेंगे। So please give it a serious thought, reach out to us. मेरा नंबर दिया है स्क्रीन uh, पर seven four one seven six five double six double three. और पहुंचने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप व्हाट्सएप करें, अपनी समस्या पूरी लिख दें। हमें दो तीन दिन का आजकल समय दीजिए प्लीज़, बहुत सारा ट्रैफिक है, बहुत सारे पेरेंट्स को जेन्युइन हमें रिप्लाई करना पड़ता है, फेक नहीं करते हैं। और अगर आपको लगता है कि मुझे आज ही बात करनी है, किसी भी ऐसे व्यक्ति से बात नहीं करता जो सीधा लिखता है टॉक टू कर्नल एडी। मैं चाहता हूं आप पहले अपनी समस्या के पॉइंटर्स दें और हमें आपके लिए जवाब ढूंढने का मौका दें। और फिर भी आपको लगता है कि नहीं इतना अर्जेंट है, इतना अर्जेंट है, तो मैं पक्का आपसे बात करूंगा, पक्का कॉल करूंगा। आप, मैं ही नहीं बात करूंगा, मैं कोई डेमी गॉड वगैरह नहीं हूं, मुझे <laughs> कोई ऐसा सरस्वती माता ने थोड़ा सा बोला है कि भाई तू काम कर। लेकिन हमसे बहुत क्वालिफाइड लोग हैं दुनिया में, बहुत अच्छे लोग हैं और जो अच्छा करना चाहते हैं। सो उन अच्छे लोगों से मैं बोलूँगा मुझे संपर्क करें, जैसे कई डॉक्टर्स हैं, कई इंजीनियर्स हैं, they are in touch with us. तो जो पेरेंट्स हैं उनसे बात कराएंगे, उससे आपको क्लैरिटी मिलेगा। That is all in this video. Thank you, bye bye and जय हिंद।